दिल्ली एंसियार में अक्टूबर के महीने में गर्मी रेकॉर्ड तोड़ ही है। पिछले 24 घंटे के दोरान आपको जानकर हरानी होगी कि दिल्ली का अधिक्तम तापमान 36 डिग्री सैसेस रेकॉर्ड किया गया। सबसे जादा गरम गुरुवार को दिल्ली एंसियार रहा। अक्टूबर के महीने के इतने जादा गरम होने की वजह से मौसम केंदर की चिंताएं लगातार बढ़ती जा रही है। अभी तक सुभा के वक्त लोगों को हलकी ठंडी का एहसास होने लगा था लेकिन अब सुभा से ही अधिक्तम तापमान लगातार बढ़ रहा है। मौसम केंदर के वरिष्ट मौसम वैक्यानिक महम्मद तानिश और सोमा सेन रॉय के मुताबिक आज यानी शुकरवार को दिल्ली एंसियार का अधिक्तम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जबकि नियुनतम तापमान भी 20 डिग्री सेल्सियस तक जाने का पूर्वानुमान है। अभी तक पिछले एक हफ़ते में दिल्ली एंसियार का नियुनतम तापमान 17 से 18 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच किया था जिस वजह से यह अनुमान लगाया जा रहा था कि रात का तापमान अभी और गिरेगा और रात में लोगों को सर्दी का एहसास होगा। और 20 अक्टूबर तक मौसम इसी तरह बना रहने का भी पूरवा नुमान मौसम केंदर ने जारी किया है। फिलहाल अक्टूबर के महीने में सर्दी ना पढ़ना ये मौसम विभाग के लिए सबसे बड़ी चिंता का विशय बन गया है। जिसको लेकर मौसम केंदर लगातार मौनिटरिंग कर रहा है। कि सर्दी कब तक दस्तक देगी। लेकिन अभी फिलहाल मौसम जैसा है ऐसा ही बना रहेगा इसमें कोई भी बदलाओ नहीं होगे। तापमान में सिर्फ उतार चड़ाओ होते रहेंगे। फिलहाल दिल्ली वासियों को अभी ऑक्टूबर के महिने में भी गर्मी का ही सामना करना पड़ सकता है। दिल्ली से अंजली सिंग राजपूत की रिपोर्ट लोकल 18